दोस्तों आज आपको बताने वाला हूँ एक बत... नहीं नहीं सॉरी बताना नहीं है आज आज दिखाना है बुक करके। एक बच्चे की टिकट मैं ऑनलाइन बुक करके आपको दिखाऊंगा, क्योंकि बच्चों के टिकट से रिलेटेड बहुत सारे सवाल आप लोगों के मेरे पास आ रहे हैं। बहुत से लोग पूछ रहे हैं कि क्या बच्चों के टिकट ऑनलाइन, सिर्फ एक बच्चे का, सिंगल बच्चे का टिकट ऑनलाइन बुक हो सकता है, क्योंकि parents जो है पहले से ticket book कर रखे हैं, अब सिर्फ बच्चे की ticket book करना है। तो इस सवाल का जवाब है हाँ भी और नहीं भी, यानी कि आप कर भी सकते हो और नहीं भी कर सकते हो। कब कर सकते हो, कब नहीं कर सकते हो, आज के इस एपिसोड में आपको बताने वाला हूँ। तो चलिए मेरे फ़ोन की स्क्रीन पर चलते हैं। मैं ये करने वाला हूँ अपनी फ़ोन की रेल कनेक्ट एप्लीकेशन के अंदर में। अगर आपके पास है तो आप कर सकते हो, ब्राउजर में भी आप कर सकते हो। ज़्यादा लोगों ने मुझे रेल कनेक्ट के लिए कहा, इसलिए मैं रेल कनेक्ट में कर रहा हूँ। तो जाने से पहले आपसे गुजारिश है, अगर आप इस चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को SUBSCRIBE करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन करें, ताकि इसी तरह हर रोज़ एक नई जानकारी आप तक पहुंचती रहे। सबसे पहले आपको अपनी फ़ोन में रेल कनेक्ट को ओपन कर लेना है, लॉगिन भी कर लेनी है। वो कैसे होता है वो तो आपको पता ही होगा, आप लॉगिन कर लो। लॉगिन करने के बाद प्लान my journey में आपको जाना है। जैसे ही आप इस पर जाओगे, आपको यहाँ पे कहाँ से कहाँ तक जाना है ये चूज करनी होगी, यानी कि फ्रॉम और टू, साथ में क्लास। तो यहाँ पे फ्रॉम टू हो गया। अब डेट सिलेक्ट करता हूँ, मुझे सोलह तारीख की एक टिकट को बुक करनी है, अक्टूबर में सोलह तारीख सिलेक्ट कर लिया। सर्च ट्रेन पर मैं क्लिक करता हूँ। अब जो है मेरे सामने ट्रेनों की लिस्ट जो है आ जाएगी। थोड़ा सा टाइम लग सकता है, चाहे आपका इंटरनेट कितना ही फास्ट क्यों ना हो। थोड़ा सा सर्वर का यहाँ पे थोड़ा सा स्लो है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं गाड़ी है न्यू जलपाईगुड़ी चेन्नई स्पेशल। यहाँ पे जो आप देख सकते हैं बहुत सारे क्लासेस है। सेकंड सीटिंग जो है आजकल हर एक गाड़ी में आपको मिल जाएगी। कोविड के चलते ये जो सेकंड सीटिंग है इससे ऐड किया गया है। पहले की अगर हम बात करें तो पहले जो कम दूरी सफ़र करने वाली गाड़ियाँ होती थी, तीन घंटे, चार घंटे, पाँच घंटे, छः घंटे, इनमें होता था। अब जो है हर एक गाड़ी में आपको मिल जाता है। ये सेकंड सीटिंग का मतलब आप इसको जनरल समझ सकते हैं। ये वो जनरल है जिसमें आपको सीट की नंबर मिलेगी, आप अपनी सीट पर जाकर बैठोगे। पहले की जैसे नहीं भाग दौड़ करके आपको चढ़ के, मतलब किसी के ऊपर भी बैठ जाना है, चढ़ जाना, वैसा नहीं करना है। ये सेकंड सीटिंग का मतलब होता है आपको आपका नंबर मिलेगा। अब यहाँ पे स्लीपर का एक ऑप्शन भी आपको मिलता है, स्लीपर यानी कि एस एल। तो मैं आपको सबसे पहले यहाँ करके दिखा देता हूँ। अब आपको एड न्यू पर क्लिक करनी है, उसके बाद उस बच्चे की पूरी जानकारी आपको यहाँ पे फिलअप करनी है, जिसकी भी टिकट आप बुक कर रहे हो उसकी जानकारी यहाँ आप दे सकते हो। तो मैं यहाँ फिलअप कर देता हूँ। अब यहाँ जो है दोस्तों आपको एक ऑप्शन मिलता है अलॉट बर्थ का। यही है पूरा मामला जो मैंने आपको कहा था, ticket book हो भी सकता है बच्चे का ऑनलाइन और नहीं भी, यही ये फैसला हो जाएगा। अगर आपको एक बच्चे के लिए सीट चाहिए तो आप ऑनलाइन बुक कर सकते हो। अब यहाँ भी कई सारे सवाल आप लोगों के आ सकते हैं कि भैया मेरा जो है वो एस फाइव में या एस सिक्स में या तो फिर जो भी है कोच में मिला हुआ है, क्या मेरे बच्चे का भी मुझे आसपास ही मिल सकता है? तो इसका कोई गारंटी नहीं ले सकता है, नहीं मिल सकता है, मुझे ऐसा लग रहा है। तो अगल बगल हो जाएगा तो सीट आपको एक्सचेंज करानी पड़ेगी।
अब अगर आपको चाहिए सेम कोच में या आसपास चाहिए तो आप काउंटर पर जाओ, बुक कराने से पहले उनके पास जो सिस्टम होता है वहाँ शो हो जाता है, दिख जाता है, वहाँ आप करा सकते हो काउंटर में पूछ पाछ मतलब बातचीत करके, लेकिन आपको ऑनलाइन ये ऑप्शन नहीं मिलता है। अगर आपको एक बच्चे की सीट नहीं चाहिए, यानी कि सीट चाहिए तो आपको फुल फेयर भी लगेगा, सीट नहीं चाहिए तो आपको हाफ फेयर यानी कि आधा किराया देना होगा। अगर आप आधा किराया में half ticket एक बच्चे की ऑनलाइन सिंगल एक बच्चे की बुक करना चाहते हो तो नहीं होगा, आपको इसके लिए काउंटर जाना होगा। काउंटर जाने से पहले आपको parents के जो टिकट है उस टिकट को लेकर काउंटर जाओ, चाहे वो टिकट ऑनलाइन की हो चाहे वो ऑफलाइन की हो, उसको लेकर आप पीआरएस काउंटर पर जाओ, फॉर्म फिलअप करो दोनों को, यानी कि फॉर्म के साथ आप अपनी टिकट को आ, साथ में सबमिट करो काउंटर में, तो वो जो है उस टिकट के साथ लिंक करके आपके बच्चे की half ticket बना देंगे। फुल आप खुद बना सकते हो, हाफ जो है उसके लिए आपको काउंटर जाना पड़ेगा, वो ऑनलाइन नहीं होगा। अब मैं आपको यहाँ पे एक बच्चे की फुल ticket book करता हूँ। जैसे कि आपने यहाँ पे देखा, मैंने सर्च किया हुआ था, स्लीपर में जो है वेटिंग लिस्ट 26 है और 41% चांसेस है, तो मुझे लगता है कि सेकंड सीटिंग जो है यहाँ एक ticket book किया जा सकता है, यहाँ कंफर्म होने के चांसेस काफ़ी ज़्यादा होते हैं। तो इसको आपको इसके ऊपर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद पैसेंजर डिटेल्स में जाना है, पैसेंजर का मोबाइल नंबर आपको यहाँ दे देना है, उसके बाद एड्रेस देना है, आपको कहाँ जाना है। ये इसलिए किया जा रहा है, आपको पता ही होगा, फिर भी बता दे रहा हूँ, कोविड के लिए इनकेस आपके आसपास के जो यात्री है, किसी को कुछ दिक्कत होता है, किसी को कोई परेशानी होती है, तो आपको जो है क्वारंटाइन या फिर आपका इलाज करने के लिए आपको सलाह मशवरा जो है दिया जाएगा, किया जाएगा, जो भी होगा। तो इसलिए यहाँ पे आपकी जानकारी रेलवे मांग रही है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे पेमेंट का ऑप्शन भी है, तो पेमेंट के लिए आप पे थ्रू भीम यूपीआई में अगर आप जाते हो तो ये काफ़ी आसान होता है और यहाँ चार्जेस भी जो है कम है, यानी कि दस रुपये प्लस जीएसटी है। और बाकी के जो ऑप्शन है, आप यहाँ इसमें जाते हो तो पंद्रह रुपये प्लस जीएसटी है, तो इसी में जाते हैं। इसमें जाने के बाद आपको रिव्यू जर्नी डिटेल्स पर क्लिक करनी है। यहाँ जो है आपकी पूरी जानकारी जो है आपको शो हो जाएगी। और यहाँ जो है एक बार अच्छे से आप अपनी जानकारी को देख ले, मिला ले, कुछ गलत होता है तो भैया आपसे जो है टीटी जुर्माना वसूल सकता है। सारी जानकारी देखने के बाद एक कैप्चा आएगा, उस कैप्चा को आपको यहाँ फिलअप करनी है। तो कैप्चा जो है आजकल जनरली टेक टर्म आता है, ज़रूरी नहीं हमेशा ऐसा ही आए, कुछ और भी आ सकता है। उसके बाद प्रोसीड टू पे पर आपको क्लिक करनी है। अब आपको यहाँ भीम यूपीआई या तो फिर मल्टीपल पेमेंट ऑप्शंस आपको मिलते हैं, साथ में भीम यूपीआई मिलता है। भीम यूपीआई में अगर आप जाते हो तो आपकी यूपीआई आईडी की ज़रूरत होगी। मल्टीपल पेमेंट ऑप्शन में आप जाओगे तो बहुत सारे ऑप्शन है, आपको जो ईजी लगता है आप उसमें जा सकते हो। मैं भीम यूपीआई में जाऊँगा क्योंकि ये काफ़ी ज़्यादा आसान है और जल्दी भी होता है इसमें।
अब आपको अपना यूपीआई आईडी जो है वो पता करना है, या पेटीएम वाली, पेटीएम मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड वाला है तो यहाँ आप दे सकते हो, यूपीआई है तो आपको यहाँ पे अपना यूपीआई आईडी देना है। यूपीआई आईडी आपको कहाँ मिलेगा? अगर आप फ़ोन पे यूज करते हो तो वहाँ जो बैंक के डिटेल्स है ना उसमें आप जाओगे तो आपकी यूपीआई आईडी वहाँ आपको शो हो जाएगी। या तो फिर जनरली लोगों के नंबर के बाद at the rate A X L Y B L ये सारे जो होते हैं तो वो आप यहाँ दे सकते हो। इसको देकर जब आप पेमेंट पर क्लिक करोगे तो आपकी फ़ोन पे हो या गूगल पे हो, जो भी ऐप आपकी फ़ोन में रजिस्टर्ड है उसमें एक नोटिफिकेशन आ जाएगा। जैसे कि मेरे इस फ़ोन में मेरे सारे कुछ चलते हैं तो वो जो है इसमें आ चुका है। यहाँ घंटी का आइकन है, इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पेमेंट के लिए ऑप्शन मांगा जा रहा है, यानी कि क्लिक करने के लिए, पे करने के लिए। जैसे ही मैं सेंड पर क्लिक करता हूँ उसके बाद मुझे अपना यूपीआई पिन देना होता है। उसके बाद मेरा टिकट जो है यहाँ बुक हो जाएगा। यहाँ हो चुका है ये कंप्लीट। अब यहाँ जो है ये प्रोसेसिंग में चल रहा है, जैसा कि आप स्क्रीन पर देख रहे हो। टिकट तो बुक हो चुका है। बुक होने के बाद यहाँ मुझे मिला है आर एल डब्ल्यू एल। तो आर एल डब्ल्यू एल का मतलब आपको बता दूँ, जब दो बड़े स्टेशनों के बीच में कोई यात्री ट्रेवल करता है तो ऐसे में सीट नहीं होने पर मिलता है R L W L. R L W L कब कंफर्म होता है? जब कोई कंफर्म्ड वाले पैसेंजर अपनी टिकट को कैंसिल कराते हैं तब जाके ये कंफर्म होगा, और ऐसे चांसेस जो है काफ़ी ज़्यादा कम होते हैं ये टिकट कंफर्म होने का। तो दोस्तों मुझे लगता है इससे जुड़ी हुई लगभग आपके सारे सवालों के जवाब मैं आपको वीडियो के जरिए से दे चुका हूं। अगर और कुछ ज़्यादा चाहिए तो आप मुझे कमेंट करें, मैं कोशिश करूंगा आपके सवालों के जवाब आपको जल्द से जल्द देने के लिए। आज के इस एपिसोड में सिर्फ इतना ही। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करें, इस जानकारी को दोस्तों तक पहुंचाने के लिए वीडियो को शेयर जरूर करें। फिलहाल मैं चलता हूँ, फिर मिलूंगा एक और नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।